दोस्तों आज के डेट में इंटरनेट तो हम सभी यूज़ कर रहे हैं, मोबाइल में तो मोबाइल डेटा तो सब यूज़ कर रहे हैं। एंड दोस्तों एक्चुअली क्या है कि आज के डेट में ब्रॉडबैंड की यूजेज भी बहुत बढ़ रहे हैं हमारे घर में। तो एज ए रिजल्ट क्या हो रहा है कि हम लोग wifi राउटर भी बहुत यूज़ कर रहे हैं। अब दोस्तों अब हर घर में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस भी बढ़ रहा है, जो हर कुछ मतलब हर कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अभी इंटरनेट से चल रहा है। समझो आपका टीवी, स्मार्ट टीवी, आपका फ़ोन तो है, आपका लैपटॉप, अब स्मार्ट बल्ब भी आ गया। तो आप समझ सकते हो कि हर कोई मतलब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के लिए आपका वायर्ड कनेक्शन मतलब नहीं हो सकता। तो एज ए रिजल्ट हम लोग क्या कर रहे हैं, अपना wifi राउटर यूज़ करते हैं। अब दोस्तों हम जब हम लोग wifi राउटर यूज़ करते हैं तो wifi राउटर जब इंस्टॉल होता है तब आपको बताया जाता है कि इसका कवरेज एरिया कितना रहता है। जैसे मेरे घर में आपका जियो का wifi राउटर इंस्टॉल किया गया था तो उस टाइम बताया गया था इसका कवरेज होता है मैक्सिमम बारह बाईस सौ स्क्वायर फीट मतलब अपार्टमेंट के लिए। अब दोस्तों एक और चीज़ होता है कि जब हम लोग wifi राउटर यूज़ कर रहे हैं, जब उससे वायरलेस कनेक्शन या वायरलेस आप जो भी इंटरनेट यूज़ करते हो, तो कभी-कभी आपको ये परेशानी आता है कि एक पर्टिकुलर आपके घर घर के जगह में या कुछ कोई जिस जहाँ पर आपका राउटर इंस्टॉल हुआ है वहाँ से कुछ दूर तक, मतलब may be ten feets, fifteen feets या ट्वेंटी फीट्स किसी दूसरे घर में आप जब राउटर यूज मतलब इंटरनेट यूज़ करते हो, आपका सडनली इंटरनेट का जो स्पीड होता है ड्रॉप हो जाता है। ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट ब्लैंक हो जाता है आपका इंटरनेट, मतलब कोई सिग्नल आपको ठीक से मिलता नहीं है। अब दोस्तों ये सिग्नल ड्रॉप क्यों होता है? ये सिग्नल ड्रॉप तो, तो दोस्तों होता है कि वायरलेस डेड जोन बोल के एक रीज़न के वजह से। अब वायरलेस डेड जोन क्या है दोस्तों? ये वायरलेस डेड जोन मतलब एक ब्लॉकेज होता है। ये ब्लॉकेज मतलब क्या, आपका जो राउटर का सिग्नल है वो उस जगह से ठीक से पास नहीं हो पा रहा, मतलब वो पेनिट्रेट नहीं होता है। अब दोस्तों इसका बहुत सारा रीज़न होता है, बट नॉर्मली ये ये बोला जाता है कि नॉर्मली आपका जो थिक वॉल होना होता है उसके वजह से ये सिग्नल पेनिट्रेट नहीं होता है। अदरवाइज होता है कि आ, कोई रेडियो इंटरफेरेंस होता है, और मे बी कोई बड़ा सा हाउस होल्ड डिवाइस मतलब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस भी हो सकता है, समझो कि मे बी रेफ्रिजरेटर हो सकता है, उससे क्या है ये ब्लॉकेज बनता है। तो एज ए रिजल्ट आपके घर में एक वायरलेस डेड जोन बन जाता है घर के किसी किसी जगह में जहाँ पर आप इंटरनेट बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते हो। सो दोस्तों इसका सोल्यूशन क्या होता है? अब हम लोग को देखना होगा कि ये कोई Wifi Extender हम लोग यूज़ कर सकते नहीं। अब Wifi Extender क्या होता है? Wifi Extender होता है कि यह आपका जो वायरलेस नेटवर्क का range होता है उसको एक्सपेंड करता है। It means कि ये आपका जो वायरलेस नेटवर्क का कवरेज एरिया को बढ़ा देता है। तो एज ए रिजल्ट मतलब आपका जो वायरलेस डेड जोन होता है वो सब मतलब जो भी ब्लॉकेज हम लोग डिस्कस कर रहे थे वो सब हट जाता है। ठीक है, तो आपका range एक्सपेंड होने से आपका जो इंटरनेट स्पीड जहाँ पर नहीं आ रहा था या मतलब जो भी आपका स्ट्रीमिंग डिवाइस या कुछ भी आप काम नहीं कर पा रहे थे वो प्रॉब्लम सॉल्व होता है।
मतलब ऑन ए सिंपल बेसिस हम लोग बोल सकते हैं कि wifi extender आपका wifi का range को एक्सटेंड करते हैं। तो अभी wifi extender जो है इसको हम लोग खरीदने से पहले हमको कुछ स्पेशल स्पेशल चीज़ देखना होगा, मतलब इसका जो क्वालिटी क्या होना चाहिए ये देखना होगा। पहले तो दोस्तों हमने बताया कि आपका आपको पता होना चाहिए आपका wifi जो राउटर है वो सिंगल बैंड है या डुअल बैंड है। उसके बाद आपको देखना होगा आपका जो wifi राउटर है उसका स्टैंडर्ड क्या होता है। स्टैंडर्ड मतलब क्या, wifi वायरलेस स्टैंडर्ड मतलब wireless standard four five, suppose like कि eight zero two point eleven A C और एन और ए जी बी, इस तरह से कुछ वायरलेस स्टैंडर्ड होता है जो आपका राउटर के मतलब I think जब आपने राउटर लिया था उसमें आपको दिख जाएगा कि ये स्टैंडर्ड होता है। मतलब ये कंपेटिबिलिटी आपको देखना होगा जब wifi extender आप खरीद रहे हो। उसके बाद और भी कुछ चीज़ें जो देखना चाहिए, that is like कि जो इथरनेट आपको देखना होगा आपका इथरनेट पोर्ट कैसा है, ठीक है। मतलब wifi extender में इथरनेट पोर्ट दिया गया है कि नहीं। अब इथरनेट पोर्ट से क्या होता है, जहाँ पर आपने अपना wifi extender इंस्टॉल किया है तो उस जगह से मे बी आपका कुछ डिवाइस है जो वायर्ड कनेक्शन से अच्छा चलता है, तो it means कि आपको इथरनेट पोर्ट से आप एक इथरनेट जो कॉर्ड होता है उसको यूज़ करके कोई भी स्मार्ट डिवाइस जो भी आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आप उसको चला सकते हो। जो आपका wifi है, wifi range कितना पकड़ रहा है। अब दोस्तों ये एक मेन चीज़ होता है, क्योंकि देखिए आपने wifi extender इसलिए ख़रीदा है कि वो आपका जो wifi के wifi जो वायरलेस कनेक्शन का range है वो एक्सपेंड करेगा, राइट। It means कि कवरेज एरिया को बढ़ाएगा। तो किसी किसी wifi extender में आपको देखना होगा कि ये कितना बढ़ेगा, maybe it can be thousand square feet हो सकता है till ten thousand square feet. दोस्तों आज हम लोग जिस wifi extender के बारे में बात करेंगे उसमें ये भी स्पेसिफिकेशन हम लोग मेंशन कर, करेंगे कि हाँ up to ten thousand square feet तक हो सकता है या थाउजेंड स्क्वायर फीट तक हो सकता है। Lastly speed. अब दोस्तों आप ये wifi extender खरीदने के बाद में आपको तो देखना होगा कि आपको सेम स्पीड या जो भी आपका कनेक्शन है, मतलब कनेक्शन का जो स्पीड है वही सेम स्पीड आपको मिल रहा है कि नहीं, at least near about the same speed मिल रहा है कि नहीं। क्योंकि दोस्तों जो आप समझो कि जो wifi extender आपने खरीदा है उसका स्पीड लिमिट है kind of two hundred M B P S, but आपका जो कनेक्शन का स्पीड है वो five hundred M B P S जो आपका मेन राउटर है, ठीक है। तो एज ए रिजल्ट क्या होगा कि आपको आपका five hundred M B P S है, बट वो वाई जब ये वायरलेस डेड रूट की वजह से पहले तो आपको सिग्नल नहीं मिल रहा था, अब जब मिल रहा है बट वो two hundred M B P S, क्योंकि इसमें आपने जो ख़रीदा है उसमें सेम वो two hundred M B P S मिल रहा है, तो एज ए रिजल्ट आपका जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों शुरू करने से पहले आप प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज हमारा पहला WiFi extender का नाम है T P Link universal dual band range extender. अब टी पी लिंक आपका मतलब बहुत ही अच्छा ब्रांड होता है, one of the best brand actually. So तो उससे आप देख सकते हो इस पर इसका जो स्पेसिफिकेशन है ये या eight zero two eight zero two point eleven A B G N C, ये सब तरह का WiFi स्टैंडर्ड को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। And this is a dual band WiFi extender. इसका जो डेटा ट्रांसफ़र रेट है, जो हम लोग बता रहे थे, जो स्पीड है that is two point four gigahertz के लिए eight hundred M B P S होता है एंड फाइव गीगाहर्ट्ज़ के लिए seventeen thirty three M B P S होता है। इसका जो इथरनेट पोर्ट होता है वो एक होता है, एंटेना चार होता है एंड वारंटी इसका तीन uh, साल होता है। तो दोस्तों इसका हम लोग जो बात कर रहे थे स्पीड के बारे में, this is one of the main reason जो स्पीड कंफर्टेबिलिटी होता है ये बहुत ही अच्छा होता है, एज because इसका जो कवरेज एरिया होता है almost like thousand to two hundred square feet एक मतलब अपार्टमेंट के लिए बहुत अच्छा है। एंड ऑब्वियसली आप अगर टी पी लिंक या मतलब कोई भी WiFi extender यूज़ कर रहे हो, it means कि आपका जो WiFi का मेन range है उसको ही एक्सटेंड करेगा। तो टी पी लिंक के सबसे खास बात है कि इसका जो four by four MU MIMO technology बोल के एक चीज़ होता है, ठीक है। अब मो मीमो टेक्नोलॉजी क्या होता है, it means कि multiple user, multiple input, multiple output technology. तो ये टेक्नोलॉजी का काम क्या होता है, ठीक है, ये टेक्नोलॉजी काम करता है कि ये एक beam forming technology kind of होता है। टीपी लिंक जो राउटर है इसमें जो लाइटिंग का पोजीशन है, मतलब कि आप देख सकते हो इसका जो लाइट है कि अगर ब्लू रहता है it means कि स्ट्रॉन्ग सिग्नल, एंड अगर रेड होता है मतलब अपना राउटर को बहुत दूर, अपने जो मेन राउटर है उससे डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो रेड दिखाता है। अब दोस्तों एक एक चीज़ है कि WiFi extender जो हम लोग इंस्टॉल करते हैं वो नॉर्मली होता है कि आपका जो राउटर है एंड जहाँ पर आपको सिग्नल नहीं मिल रहा है तो उसको बीचों बीच मतलब काइंड ऑफ हाफ हो, ठीक है, उस जगह में हम लोग इसको इंस्टॉल करते हैं। एंड टीपी लिंक का सबसे बड़ा बात है कि इसमें ये kind of plug in option रहता है एंड इसका जो चार फोर चार एंटीना रहता है, चार एंटीना के वजह से क्या है कि इसका जो मल्टी डिवाइस कनेक्शन है बहुत अच्छा होता है। एंड अपार्ट फ्रॉम that इसमें एक आ, इसको इंस्टॉल करने के टाइम में आपको एक टेथर बोल के एक ऐप मिलता है जो I think Google step app store में भी मिलता है एंड गूगल प्ले में भी मिलता है एंड एप्पल के ऐप स्टोर में भी मिल जाता है। तो उधर से आप डाउनलोड करके इसकी यूज़ कर सकते हो। तो इसके लिए आपको जब इंस्टॉल करोगे यूज़र नेम पासवर्ड ये सब मांगता है वो ऐप से। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो कि इसमें एक डब्ल्यू पी एस बटन होता है, तो आप इस डब्ल्यू पी एस बटन को ऑन करके अपने राउटर को डब्ल्यू पी एस ऑन करके इसको मैनेज कर सकते हो। तो उसमें क्या होता है आपका यूज़र नेम पासवर्ड ये सब जो ऐप से आप कर रहे हो वो भी वाला स्टेप स्किप हो जाता है। So this is all about T P Link, ठीक है। तो अभी हम लोग आगे जाते हैं। तो हमारा दूसरा जो राउटर WiFi extender है that is D Link wireless range extender.
अब दोस्तों इसका भी स्पेसिफिकेशंस ऑलमोस्ट क्या है कि ये वायरलेस जो भी वायरलेस स्टैंडर्ड है उसको फॉलो करता है, बट ये सिंगल बैंड होता है। तो इसका डेटा ट्रांसफ़र रेट भी थोड़ा अगर आप कंपेयर करोगे टीपी लिंक से उससे कम होता है, मतलब it is three hundred M B P S. और इसका ईथरनेट पोर्ट भी वन होता है, एंटीना भी टू होता है, वारंटी जो वन ईयर होता है। तो डी लिंक भी एक अच्छा ऑप्शन होता है, इतना एक्सपेंसिव नहीं होता है क्योंकि बहुत सारा राउटर आज के मतलब आपके घर में भी शायद सिंगल बैंड है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो that is this is feasible option actually. So दोस्तों आज का हमारा थर्ड wifi range extender जो है that is Netgear WiFi range extender. इसका भी आप देख सकते हो कि इसका wifi जो टेक्नोलॉजी है वो uh, जो भी wireless standard four and five के बारे में हम लोग बात कर रहे थे उसको फॉलो करता है, उससे मैच होता है। This is also a dual band and data transfer rate जो है बारह सौ M B P S. This is one of the main point for Netgear actually. But इसमें क्या मतलब नेगेटिव पॉइंट आप बोल सकते हो कि कोई इथरनेट पोर्ट नहीं है, एंटेनाज एक्चुअली इंटरनल रहता है, so kind of same actually. मतलब जो हम लोग डी लिंक के बारे में बात कर रहे थे या टीपी लिंक के बारे में बात कर रहे थे। और वारंटी ऐसा अच्छा है कि दो टू इयर्स होता है और इसका भी कवरेज एरिया अच्छा होता है। तो the best part about this router की इसका जो twelve hundred M B P S speed, तो इसके वजह से आपका जो स्पीड है वो ड्रॉप नहीं होता है। मतलब जो wifi extender का काम है कि सिग्नल ना ड्रॉप, मतलब स्पीड ना ड्रॉप हो, तो ये मतलब आपके जो H D streaming and gaming रहता है उसके लिए बहुत अच्छा होता है। मल्टीपल वायरलेस स्टैंडर्ड तो ये सपोर्ट करता ही है। तो एक ही जस्ट पॉइंट है कि इथरनेट पोर्ट इसमें अवेलेबल नहीं है। सो, दोस्तों last is Linksys WiFi range extender. ये भी दोस्तों जो वायरलेस स्टैंडर्ड है सबको फॉलो करता है। जो इसका डुअल बैंड है, डेटा ट्रांसफर रेट भी अच्छा है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ के लिए three hundred M B P S, five gigahertz के लिए eight sixty seven M B P S. Ethernet port भी बहुत अच्छा है, नंबर फोर, एंटेनास भी दो है, वारंटी थ्री इयर्स। अब दोस्तों ये वाला जो wifi range extender है ये थोड़ा सबसे हटके होता है, क्योंकि दोस्तों ये इसका जो कवरेज आप देख सकते हो कि that is around ten thousand square feet. तो आपका कोई अगर ऑफिस एरिया है, इंटरली एक बड़ा सा office area maybe five thousand six thousand seven thousand square feet kind of, तो उसमें ये जो वायरलेस डेड जोन है ये ये वाला wifi extender से वो दूर हो सकता है। So this is one of the cool option for this WiFi range extender. But इसका एक ही प्रॉब्लम है कि ये इसकी कवरेज के वजह से, मतलब ये एक्चुअली लार्ज ऑफिस एरिया के है, फिर भी मैंने इधर मेंशन किया है कि मे बी आपके ऑफिस के लिए आप शायद ढूंढ रहे हो तो you can go for it, but it is bit expensive for a home usage actually, as because uh, it is around, because ये इसका कवरेज आप देख सकते हो कि टेन थाउजेंड, तो ऑब्वियसली इसका प्राइस भी थोड़ा हाई होगा। अपार्ट फ्रॉम that uh, बाकी सब जो हम लोगों ने डिस्कस किया ऑलमोस्ट सेम है।
सो, दोस्तों ये था आज का चार बेस्ट Wifi Extender जो आप घर में भी यूज़ कर सकते हो, ऑफिस में भी यूज़ कर सकते हो। सो, दोस्तों इधर जो चारों प्रोडक्ट के बारे में हम लोगों ने अभी बात की, इस सभी प्रोडक्ट का अमेजन का जो एफिलिएट लिंक है हम लोगों ने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप उधर जाके चेकआउट कीजिए, उधर जाके प्रोडक्ट का अगर पसंद है तो बाय भी कर सकते हो। सो, दोस्तों that's all for this video. तो अभी हम लोग thanks for watching the video. Once again please like, share, comment and subscribe to the channel. So दोस्तों thank you, have a nice day, bye.